मलबे में सामान से भरी ये भारी भरकम गाड़ी फंसी हुई है। मलबा इसे बहाकर ले जाने पर आमादा है। जे सी बी की मदद से गाड़ी को निकालने की कोशिशें जारी हैं, लेकिन मलबे के प्रचंड प्रहार के सामने इंसान की कोशिशें बौनी साबित हो रही हैं। देखते ही देखते प्लास्टिक के मामूली खिलौने की तरह इस भारी भरकम गाड़ी को मलबा अपने साथ बहाने लगा। एक मिनट से भी कम समय में सामान से भरी ये गाड़ी पहाड़ की घाटियों में गुम हो गई। आधा हिमाचल प्रदेश प्रचंड बारिश से बेहाल है। भारी बारिश की वजह से सूबे के ज्यादातर नदी नालों में उफान आ गया है। बारिश के साथ पहाड़ों से गिरे मलबे ने जगह जगह सड़कों पर रफ्तार रोक दी है। ये तस्वीरें किन्नौर के निचले इलाके की हैं। नेशनल हाईवे नंबर पांच पर पहाड़ों से ऐसे ही झरने की शक्ल में पानी गिर रहा है। ऐसे में नेशनल हाईवे पर खतरा कई गुना बढ़ गया है। लोग जान खतरे में डालकर बाहर निकल रहे हैं। अब जरा इस तस्वीर को देखिए। गरजते सैलाब के बीच ये बस फंसी हुई है। ये बस उधमपुर से पंचारी जा रही थी, लेकिन एकाएक बीच रास्ते में सैलाब आ गया और ये बस सैलाब में फंस गई। खतरे को देखते हुए पीछे आ रही गाड़ियां रुक गईं। सैलाब में फंसी बस से भी यात्रियों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया। भारी बारिश और मलबा गिरने से जम्मू श्रीनगर हाईवे पर गाड़ियों की रफ्तार थम गई। नेशनल हाईवे पर जगह जगह पानी सैलाब की शक्ल में बहने लगा। ये तस्वीरें जम्मू कश्मीर के द्रास सेक्टर की हैं। बर्फीले तूफान ने कोहराम मचा रखा है। बर्फ का हवाई हमला जारी है। इस इलाके में धरती का कोई कोना ऐसा नहीं जहां सफेद बर्फ का कब्जा ना हो। मौसम विभाग ने द्रास और करगिल सेक्टर में अगले चौबीस घंटे में बर्फीले तूफान की चेतावनी जारी की है। उत्तर भारत के तीन राज्यों हिमाचल, उत्तराखंड और जम्मू कश्मीर में कहीं बारिश ने लोगों को बेहाल कर दिया है, तो कहीं भारी बर्फबारी ने लोगों का जीना मुहाल कर दिया है, तो कहीं लैंडस्लाइड ने लोगों की रफ्तार पर ब्रेक लगा दिया है।